जहां ट्रेन यात्रियों के लिए एक और बड़ा जटका दरसल रेलवे ने एक बार फिर से यात्री ट्रेनों को रद किया है बड़ी संख्या में 24 सगस से 9 सितंबर तक अलग-अलग दिनों में 47 ट्रेने रद होंगी आठ ट्रेन के रूट बदले जाएंगे उमरिया और दमो स्टेशन पर नॉन इंटर्लॉकिंग काम की वजह से ट्रेनों को रद किया गया है और इस बीच है चुकि रक्षावंदन का तिवहार और कई अन्य आगे तिवहार भी हैं और ऐसे में ट्रेन्स का कैंसल होना ना सिर्फ भाई बहनों के लिए बल्कि अन्य यात्रियों के लिए तो हरोज या फिर किसी किसी कारण से यात्रा करने के लिए अपने टिकेट्स करवार चुके थी बड़ी परिशानी उन लोगों के लिए हो सकती है श्योपूर में दुकान में भीशान आग लग गई है दरसल शॉट सर्केट आग लगने की वज़ा बताई गई है बता दें कि दमकल की गाडियों ने आग को बुझाया और लाखों का सामान जलकर इस दोरान प्राक हो गया और इस पूरे घटना क्रम में जो तस्वीरें सामने आई वो भी इस वक्त आपको दिखा रहे हैं आपकी स्क्रीन पर आप देख सकते हैं कि आग लगने के बाद मौके पर पहुंची दमकल की गाडियों ने काफी मशक्कत के बाद आग पर काबू पाया और शोपूर से ये पूरा मामला सामया जहां लाखों का सामान आग में जलकर स्वाहा होगा दीपक हमारे सहीों की जोड़गे हमारे साथ बात करेंगे उनसे दीपक कब की दुर घटना है और अभी क्या डीटेल्स मिल पारें इस बारे में जी बिल्कुल आती से बीती रात की ये घटना है और काफी नुकसान इस आग जनी में हुआ है बताया ये गाया है कि खिराना जो ठोक ब्यापारी है उनकी दुकान में याग लगी है सोई के ला कचले का ये पूरा मामला है और आग की वज़े से लाखों रुपे का माल यहाँ पर जलकर खाक हुआ है ब्यापारी के दौरा बताया गया है करीब एक क्रोड़ से उपर का नुकसान है लेकिन अभी तक नुकसान का जो आखनान है वो पूरी तरह से ब्रसासनिक टीम करेगी तब बताया जातकिगा कितना नुकसान हुआ है लेकिन नुकसान बड़ा हुआ है और सौर सरक्रे की वज़े से ये आग या निया हुई है लमकल की गाड़ियों ने बेर रहा थी आग पर काहु पालिया लेकिन नुकसान हो हुआ है अपर बहुत शुक्रिया दिपक आपका इस जानकारी के लिए और बरते आगे राजानी भोपाल में एक बार फिर बंदू के दम पर लूट की वारदात को अन्जाम दिया गया क्रिश्ना ओर्किट कॉलिनी में जोलर्स की दुकान पर लूट की गई है हेलमेट पहन कर बाइट सवार दो बदमाश आए बदमाशों ने कैश समित सोने चांदी के जेवर लूट लिए बागसिवनिया थानक शेतर का ये पूरा मामला बताया जा रहा है जहां पर अब क्या कुछ कारवाई चल रही डीटेल्स आप तक पहुचा रहे है फिलाल पुलिस चानवीन कर रही है पूछ स्टार्च के बाद आगे सीसी टीवी कैमराज के वीडियो चेक किये जाएंगे और उसके आधार पर आगे की कारवाई की जाएगी फिलाल इस पूरे मामले के बाद एक बार फिर से मारकेट में दुकानदारों में दहशत है इस तरह बाइक सवार बदमाशों ने लूट पार्ट की वारदात को अन्जाम दिया और हत्यार लेकर आये थे बदमाश किसी की उपर हमला भी कर सकते थे और ऐसे में कई तरह के सवाल उठ रहे हैं अब पुलिस प्रशासन आरोपियों की तलाश में जुट गया है तो भोपाल में एक बार फिर से बंदू की नोग पर लूट हुई है दो बाइक सवार बदमाश हेलमेट पहन कर आते हैं और जूलरी की दुकान से सोना चांदी कैश लेकर फरार हो जाते है हाला कि कौन है और कहा से बदमाश आये थे और जिस बाइक पर सवार हो कर आये थे उसके नमबर को लेकर तमाम जो है जाज परताल की जा रही है CCTV फोटिजिस खंगाले जा रही है आसपास के जो लगे हुए हैं बदमाश ने कैश समेट सोने चांदी लेकिन कितने के थे कितना कैश था अब तक जानकारी नहीं है वासू क्या जानकारी मिल रही है नुकसान कितना हुआ है कितने रुपे के सोने चांदी लूटे गए है और अब क्या कारवाई की जा रही है अब बलगो देगे राजजानी भोपाल में बदमाशों का लुटेरों का कहर जो है वो लगातार जारी है कुछ दिन पहले रचना नगर टॉबर में जो वारदात हुई थी वो गटना है वो सी सी टीवी सामने आया है उसके बाद एक बर फिर से बंदूक की नौक पर लूट की गटना को इंजाम दिया गया है बाग से वनिया थानके तका यह पूरा मामला है गटना कल देर शाम की जो है वो बताए जा रही है दो बदमाश एक जुवेलर्स की दुकान पर बंदूक लेकर गुसते हैं बंदूक की नौक पर उससे लूटने का काम करते हैं करीब 40,000 रुपे कैश लूटा गया है जो कि उस समय दुकान में कैश मौजूद था और उसके लावा जुवेलर्स भी लूटे गए जिसमें सुने चांदी के जुवेलर्स से शामिल होना बताया जा रहा है जुवेलर्स की कितनी कीमत फिलाल इसका जो अंदाजा है वो लगाया जा रहा है और इसके लावा जो सीसी टीवी फोटेजेस और सीसी टीवी कैमरे हैं उनको भी तलाशा जा रहा है कि उसमें से कोई क्लू मिल सके दो बदमाश बाइक पर हेलमेट पहन कराया थे यानि की जाहर सी बात है कि उनका चहरा छुपा हुआ था अब ऐसे में उनको आइडेंटिफाई करना पुलिस के लिए कही ना कहीं एक चुनोती जो है वो बना हुआ है लेकिन पुलिस में दावा किया है कि जल्दी हम उनको आइडेंटिफाई कर लेंगे और जल्दी उन्हें गिरफतार करने का जो काम है वो किया जाएगा रोका जाता है ये जरूर देखने वाली बात होगी लेहाजा इस पूरे मामले को लेकर लगातार पलिस की जो टीमे हैं वो सक्रिये हैं और दावा यही है कि जल्दी जो पूरे बदमाश है जो आरोपियों ने गरफतार कर लिए जाएगा जी जी चुनौती है कि ये भी रहेग के डॉक्टरों ने देश व्यापी हर्ताल वापस ले लिया है स्वास्तमंत्री जेपी नड़ा से मिलने के बाद ये फैसला लिया गया है इस बरबरता का देश भरके डॉक्टरों में आकरोश है और सभी ने हर्ताल शुरू कर दी थी ऐसे में अब उसका हल ये निकाला गया है कि जो भी मांगे डॉक्टर्स के द्वारा की गई है उन मांगों को मान लें के लिए सरकार ने अब एक बीच का रास्ता निकालने के कोशश किया है और उन सभी मांगों को मान लेने के लिए आश्ट्रासन दिया है और जबलबुर से खबर जहां बांगलादेश में हिंदूओं पर हो रहे अत्याचार का विरोध किया गया संसकारधानी में एक मशाल जुलू स्यात्रा निकाली गई हिंदू सेवा परिशत के सेकड़ो यूवकों ने मशाल लेकर गुसा जाताया है भारत को अखंड हिंदू रास्ट बनाने की मांगी गई है मशाल जुलू स्यात्रा में महिलाओं के साथ बच्चे भी शामिल हुए राइपुर नगर निगम के सामने दो गुटों में जम कर मारपीट हुई दोरो तरफ से जम कर लागगु से चल रहे हैं दरसल मारपीट की बज़े कोई पुरानी रंजश बताया जा रहा है और मारपीट की बज़े से सड़क पर लंबा जाम लगया तस्वीर को आपको दिखा रहे हैं ये देखे और वर्चस्व की लड़ाई के चलते कालेज चात्रों के बीच बार पे चुरू हुई थी बुड़ा पारा गवली फील्ड और बैजनात पारा के युवकों ने जम कर लादगू से लाटी डंडे चलाया अलाकि बाद में पुलिस मौके पर पहुँची और हालात को काबू म करने के लिए चात्रों को ते तर्बेटर किया और कुछ चात्रों को हिरासत में भी लिया गया राइपूर से ये पूरा मामला सामने आ जहान नगर निगम के बाहर ही ये आपस भिड़ते नजर आया और वो भी पुलिस के सामने ही अलाकि मौके पर पहुंची पुलिस ने शात्रों को नहिंत्रित किया और इस पूरे मामले में कुछ आरोपियों को हिरासत में भी लिया है और वरत्यांगी शाजापूर में जब्त की गई अवैट शराप पर बुल्डोजर चला कर उसे नश्ट कर दिया गया लाखों रुपे की अवैट शराप को नश्ट किया गया है अवैट शराप की बोतलों पर जेसी भी मशीने चली है पाथ सो दस पेटी अंग्रेजी शराप नश्ट की गई है पुलिस ने साल 2014 में शराप पकड़ी थी दो ट्रक से भी ज़्यादा शराप नश्ट की गई है कि अब पर पुलिस ने आज अवेज लुप से पकड़ गई शराप को इस तरीके से लश्ट के आप दे सकते हैं यहाँ पर बड़ी तादाद में अवेज शराप को जखीडा का जो पुलिस ने पकड़ाता साल गोजार चुलबा में उसके बाद लगए बस सालों बाद जाकर अवेज शराप की खेव को नश्ट किया जा रहा है आज जो है अपकारी विभाग पुलिस विभाग और प्रसाक्ष्ण के तमाम अलादिकारियों की मोजूद्गी में इस पूरी शराप को नश्ट किया जा रहा है कई शराप के जो बड़े ब्रांड है वह आप देख सकते ह पर उनको नश्ट किया जा रहा है, फोतवाली थाका किने उसने साल दोजार तुल्दा में अवेश चराप के बड़ी खेप पकड़ी थी लाखू रुपे की, उसके बाद लंबे समय से पुलिस के पास चराप रखी हुई थी और अब ड़को 10 सालों बाद अवेश चराप की ख कर रहा था, दरसल चैटिंग में अश्लिल वीडियो बना लिया गया और वीडियो वाइरल करने की ये धमकी दे रहा था, पुलिस ने आरोपी से मुबाइल जब्त कर लिया है और अब आगे कारवाई की जा रही है और विलास पूर से बड़ी खबर आपको बता दें कलेक्टर के ट्रेमबर की फॉल सिलिंग के गिरने का एक मामला सामने आया आला कि उस वक्त कलेक्टर वहां मौजूद नहीं थे आपको बतादें के अपनी शरण जो कलेक्टर है वो उस वक्त वहां मौजूद नहीं थे एक बड़ा हादसा होने से चला गटना में पीड़ी डिके मेंटिनेंस के दावों की पोल खुल गई है बिल्डिंग के ज्यादा तर हिस्से जरजर और फॉल सीलिंग से टपक रहा पानी आप देख सकते हैं तस्वीरों में की पानी टपक रहा है और बरसाती मौसम है इस भी शाह पर कितना ज्यादा नुकसान होता होगा ये भी अन्दाजा लगाया जा सकता है कि अब सवाल ये कि अब तक ठीक होगा कलेक्टर के चैंबर की फॉल सिलिंग गिर गई गटना के दौरान चैंबर में कलेक्टर नहीं थे वरना बड़ा हाथसा हो सकता था अबनी शरण नहीं थे और उसके बाद यहाँ पर देखा गया कि कैसे पानी भी टपक रहा है गटना ने पी डेवली डी के मेंटेनेंस की पोल खोल कर रखती है पी डेवली डी के तमाम दावों का यहाँ पर क्या हाल है आप देखकर अंदाजा लगा सकते हैं उमेश महरे हमारे सेयों की जुड़के महरे साथ बात करेंगे उनसे उमेश यह जो सब कुछ हो रहा है पी डेवली डी की तरब से को इस पर सफाई दी गई कि आखिर किस वज़े से हो रहा है लेकिन आप इस्तिती को देख सकते हैं कि किस तरीके से कलेक्टर का चेमबर ही सुरक्षित नहीं है जहां पर चेमबर कलेक्टर उनी शरण बैटते हैं उस जगे की जो फॉल सिलिंग है वो भरभरा कर गिर गई एक भड़ा हाथ सा वहां पर टला है चुकि जिस दौरान ये घर्टना हुई वहां पर कलेक्टर उनी शरण नहीं थे यह केवल कलेक्टर चेमबर की पैक्षित यह सती तरीके से है पूरी जगे सिपेज की पैक्षिति बनी है पाने टप ऐग रहा है लेकिन केवल PWD ये कहता है हर साल की वो maintenance पर करोड़ो रुपए खर्च कर रहा है ये करोड़ो रुपए जो खर्च कर रहा है उसकी पोल खोल कर इस पॉल की लिंग ने रख दिये तिलहाल इस पूरे मामले को लेकर collector ने action लिया है और वहाँ पर जहां भी building में जिस जगे पर पानी सिपेश की इस्तिती बनी हुई है वहाँ बहतर करने के लिए निर्देश जारी किया है अगर ऐसी इस्तिती नहीं होती है तो उन पर कड़ी कारवाई करने की चेतावनी दी है जी बहुत शुक्रिया उमेश जानकारी साजा करने के लिए दुर्ग से बड़ी कबर आ रही है पुलिस ने 11 लाग का गांजा बरामत किया है दरसल खड़ी गाड़ी से 113 किलो गांजे की बरामत की हुई है चेंबर बना कर गाड़ी में इसे चिपा कर ले जा रही थे आरोपी और अब फिलाल जो आरोपियों की तलाश की जा रही है उसमें दावाई किया जा रहा है कि बहुत जल्द उने घर लिया जाएगा दरसल जेवरा सेरसा चौकिक शेतर का ये पूरा मामलोड ये देखे किस तरह से ये गाड़ी में चेंबर बना कर ये तसकरी चल रही थी और ये इन दिनो बहुत आम को चला है अला कि ये जो चेंबर हैं से पहले कई और गाड़ीों में पकड़े गए हैं अब इस पूरे तिकड़म का खुलासा हो चुका है और पुलिस कर्मी जो दिन भर इस तरह की गाड़ीों पर नज़र रखते हैं वो देखते ही ऐसी गाड़ीों को पैचान लेते हैं कि ये गाड़ी किस काम के लिए इस्तेमाल की जा रही है और एक बड़ी काम्यादा और वड़ी कबर दंतिवारा से जहां पार एक इनामी नकसली दमपत्ती ने सरंडर किया है पाच लाग और दो लाग के इनामी नकसली ने आपकी समरपड किया है पुलिस के सामने हत्यार डाले हैं कई बड़ी नकसली वारदात में ये शामिल हो चुके हैं लेकिन अब इन्होंने सरंडर कर दिया है इन पर इनाम भी था एक पर पाच लाग तो दूसरे पर दो लाग का इनाम था पुलिस के सामने इन्होंने हत्यार डाल दिये ही कई बड़ी नकसरी वारदात में शामिल रहे चुके है और शाजापुर में स्वासिवभा की टीम ने बस्टैंड के मेडिकल स्टोर क्लिनिक पर चापा मारा यहाँ पर जिला अस्पतार में तैनाथ स्टाफ नर्स मेडिकल के अंदर बने चैमबर में डॉक्तर बनकर महिलाओ का इलाज करती थी महिला डॉक्तर ने ग्रामिन से जिला अस्पताल में गर्बवती महिला के ऑपरेशन के नम पर पंद्रा हजार रुपे लिये थे जार्च के बाद मेडिकल क्लिनिक को सील किया गया दरसल ग्रामिनों ने कलेक्टर और सिवल सर्जन को पूरे मामले की शिकायत की थी लेकिन अभी तक कारवाई क्या कुछ चल रही है इस पर और डीटेल्स आगया पर कहुंचाएंगे लुटीटेल्स लुटीटेल्स अभी बुड़ाया गया उसके जो पह्चान किया गया कि वहीं पर जलस्ताल में पदस्त स्टाफ नर्स है विलासपूर में भी ड्रग डिपार्टमेंट और पोलिस ने पाच मेडिकल स्टोर पर चापा मारा है दरसल इन दुकानों से नशेली दवाईयां और सिरफ जब्त किये गए है और इन मेडिकल स्टोर उसके खिलाफ पोलिस को लंबे समय से नशे का सामान बेचने की शिकायत मिल रही थी इसके बाद इनके खिलाफ बड़ी कारवाई की गई है और इस कारवाई में नशेली यहां बेचने का इन मेडिकल स्टोर्स पर आरोप है और ड्रग डिपार्टमेंट और पुलिस ने से करूप से इसका रवाई को अंजाम दिया और बरते आगे राइसियन के सिल्वानी में बलाक शिक्षा अधिकारी कारेले में एक बड़े घोटाले का मामला सामने आया है यहां पर आती थी इस दिक्षकों के वेतर नॉर्मांदे के नाम पर एक करूर पच्छतर लाग तीन सो चप्वालिस रुपए का घोटाला सामे आया है पता चला है कि 22 खाता धारकों को रकम दी गई है जिसमें से 12 तो सरकारी करमचारी ही नहीं है सबसे बड़ी बात ये है कि 47 लाग 22,427 रुपए की रकम सुमन अहिर्वार के खाते में डाली गई है घोटाले में B.E.O. लेकपाल और कम्प्यूटर ऑपरेटर की भूमिका सामने आई है और सरकारी रकम करमचारीों के रिष्टदारों के खाते में बीडाली गई है अगे दुर्ग से कहम खबर जहां दुर्ग में एक शक्स की हत्या के बाद लोगों का गुस्सा फूट पड़ा उन्होंने सडक पर शब रखकर प्रदर्शन किया है और आरोपियों की गिरफतारी की मांग की है आपको बता दे कि आप इसी विवाद में युवक की हत्या कर दी गई थी दरसल आरोपियों ने 20 साल के शुभम वांदे पर चाकू से कई बारवार किया और उसे लहो लोहन हालत में जिला स्पताल में भरती कराया गया हलाकि बाद में उसे उम्रत खुशित कर दिया क्या राज़ानी बोपाल में आज तिरंगे के रंग में कई गलियां कई सड़के रंगी हुई नजर आएंगी रसल मुखरजी नगर और कुलार से ये विशाल तिरंगा यातरा निकाले जाएगी इस तिरंगा यातरा में मुख्यमंत्री डॉक्टर मोहन यादव मुख्य अतिथी के रूप में शामिल होंगे करीब 30 किलोमेटर लंबी होगी यातरा मुकरजी नगर कोलार से संत नगर तक लगभग 30 किलोविटर लंबी होगी यात्रा 500 से भी ज़ादा जगवों पर यात्रा का स्वागत होगा लगभग 1000 पुलिस के जवान यहाँ पर सुरक्षा के लिए तैनात रहेंगे और ये कल रोज बीते रोज की तस्वीरें हम आपको दिखा रहें बोट कलब पहुँचे थे मुख्यमंत्री डक्टर मोहन यादव रूज पर खड़े होकर उन्होंने तिरंगे के रंग में रंगे गुबारों को हवा में छोर कर आजादी का संदेश दिया और तिरंगा यात्रा को एक तरह से यहीं से शुरू किया गया झाल